बोच्परी फिल्मों की चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और वेल का आईकोन दबाईए और हर एक न्यूज सबसे पहले पाईए बोच्परी आईकोन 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 ठो आप खिँ आप वआश्य को में दोगान में जे डारक पना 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 दो पर एख के बाःन वे देक भी के बाव ख कि देक में गजे कि आप जहां जहां पाचार में जा रहे हैं ताथ का आप यूपी बिहार बंगाल जहां जहां हम भूम रहल बानी आज दिल्ली में बानी दौतम गंभीर जी के लोग सबाब कान में एक ही सांड आवाता है गया घर-हर मोधी घर-हर मोधी यह का अच्छा लागता हमार मोधी जीट वही फिर से हमार मोधी प्रधानमंति बने जा रहा हलवानी हमरे देश के विकास दिख रहा हलवा बिकास हो रहा हलवा ध्यर स्री रा आप अपने प्रेता के लिए पप्लिक के लिए आप क्या कहेंगे लिए प्यार देखी रहे लिए एक नेता के सामने अगर ऐसा दुलार प्यार सने देखने को मिलता है विया सीना चोड़ा हो जाता है और हमारे लिए सबसे बड़ा धनी यही है अखिलेश यादव पर निशाना नहीं साथते ऐसी सोच पर निशाना साथते हैं जो बहुत टाइम से चली आ रही है और जो की गलत है जैसे कि हम नेपोटिजम की बात हमेशा फिल्म इंडस्ट्री में करते हैं तो वैसा ही नेपोटिजम पॉलिटिक्स में भी नहीं होना चाह और दिनेश जी की सोच के हिसाब से वो नेपोटिजम गलत है तो वो किसी पर्टिक्यूलर आद्मी को टाइट नहीं कर रहे हैं वो उस जातिवाद वाली सोच को टारगेट कर रहे हैं और मेरी और हमारी पूरी इंडस्ट्री की बेस्ट विश्ट विश्ट है दिनेश के जब दिनेश जी बुलाएंगे तब हम लोग सब पहुँच जाएंगे और आइधिंक एक शो होगा शायद वो जब लास लास डे होगा प्रचार का तब शायद एक शो करेंगे इंडस्ट्री के लोगों के लिए और वी विल आल गो एंड सपोर्ट दिनेश मैं जब भी जब भी बुलाएंगे और उनके लिए पका प्रचार करूँगी क्योंकि मैं चाहती हूँ कि गोरगपूर की सीट वापस आए और मैं ज़रूर प्रचार करूँगी रवी जी के लिए जब भी वो बुलाएंगे अग्सवाइब भी जब अभी एसा कोई प्लाइन नहीं है देखें यह सब जो रूमर्स है कि मैं पॉलिटेशन बनने वाले हूं ए गलत है मैं जल्दी शादी करने वाली हूं ये भी रूमर मुझे सुनने में ये भी गलत है ऐसा कुछ नहीं है I am completely committed to my work. मैं अभी सिर्फ और सिर्फ आक्टिंग करनी और अपने काम पर फोकस करनी हूँ. प्लीज मुझे करने दे. मेरी शादी के बारे मेरे पॉलिटिक्स जॉइन करने के बारे में मत सुचे कि यह सा नहीं होने वाला है. अब आमरपाली करेंगे आमरपाली करेंगे चाहिए वो साल की एक फिल्म क्यूं ना करेंगे. क्यूंकि उनके पर जिम्मदारी इतनी बढ़ जाएगी कि वो बहुत जादा काम नहीं कर पाएंगे. लेकिन मेरे ओपर अपने ओडियोंस को एंटिटेन करने के अलावा और कोई जिम्मदारी नहीं है. तो मैं कंटिणूसली काम करूँगी और अपनी ओडियोंस को हमेशा ऐसे ही एंटिटेन करती रहूंगी जब तक वो मुझे बेखना चाहेंगे. अब इसमें करेंगे तो लेकिन काम में बिजी है तो हम डिस्टरफ थोड़ी कर सकते हैं. ऐसे तो कित्मी फिल्म में जब अलग शूटिंग करते हैं तो हम लोग तो हम लोग तो ही डिस्टरफ करने जाते हैं. लेकिन अभी के लिए हम लोग कोई उनको मिसने करा हम सब चाते कि वो अच्छे से काम करें. दिनेश जी को बहुत अच्छे से जानते हैं. और लोगों को नई दिशा दिखाना चाहते हैं. और मैं उस सोच से बहुत सहमत हूँ. इसलिए मैं चाहते हूँ कि दिनेश जी जीते हैं. और मुझे पक्का यकीन है कि दिनेश जी जीतेंगे. दिनेश जीते हूँ कि दिनेश जीते हैं. अच्छे भविष्य के लिए और बहतर भविष्य के लिए आप लोग प्लीज एलेक्शन के दिन अपने घरों से बाहर निकलें. वोट करें. डू वोट आपका वोट बहुत ही कीमती है. बहुत ही प्रेशियस है. प्लीज जाएए और जाके वोट करिए कमल का बटल दबा. आपने दिनेश के लिए जाके मुनोधी के लिए कोई गाना नहीं गाया. तारे लोग आ रहे हैं. जी, जी. मैं गाओंगी. जी, मैं सोच रहे हैं कि कोई अच्छा एकदम धमाकेदार गाना बना के गाऊं. लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था भी बहुत दिन से. और प्लस, I was having a throat infection also. बट जैसे कोई अच्छा गाना तयार होगा, मैं जरूर गाऊंगी. Thank you. Thank you so much. Thank you.